dakshineswar kali mandir की यात्रा। कोलकाता में हुगली नदी के तट पर स्थित dakshineswar kali mandir न केवल कोलकाता में, बल्कि पूरे पूर्वी भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिर में से एक है। मंदिर की स्थापना 1855 में रानी रश्मोनी द्वारा की गई थी, जो एक परोपकारी और देवी काली की भक्त थी। ये प्रसिद्ध देवी भद्रारिणी को समर्पित है, जो देवी काली का एक रूप है। 19वीं सदी के रहस्यवादी ऋषि और सुधारक रामकृष्ण परमहंस और उनकी पत्नी शारदा देवी अपने जीवन के एक प्रमुख हिस्से के लिए इस मंदिर से जुड़े थे। पश्चिम बंगाल के प्रमुख तीर्थ स्थल होने की वजह से प्रतिदिन हजारों की संख्या में भक्त और पर्यटक देवी भद्रारिणी का आशीर्वाद लेने के लिए आते हैं। यदि आप भी कोलकाता के प्रसिद्ध dakshineswar kali mandir के दर्शन के लिए जाने वाले हैं या फिर इस मंदिर से जुड़ी जानकारी को जानना चाहते हैं तो आप इस लेख को पूरा पढ़ें, जिसमें आप dakshineswar kali की कथा, इतिहास, दर्शन के समय और यात्रा से जुड़ी अन्य जानकारी को जान सकेंगे। dakshineswar kali mandir का इतिहास। कोलकाता के प्रसिद्ध मंदिर dakshineswar kali mandir के इतिहास की बात करें तो इस शानदार मंदिर का निर्माण वर्ष अठारह में शुरू हुआ था, जिसके निर्माण में सात साल का समय लगा, जो 1855 में जाकर पूरा हुआ। इस मंदिर का पश्चिम बंगाल के इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है, जबकि इस मंदिर के आध्यात्मिक इतिहास में रहस्यवादी ऋषि और सुधारक रामकृष्ण परमहंस और उनकी पत्नी सरदा देवी का नाम भी जुड़ा है। dakshineswar kali की कथा। dakshineswar kali mandir से एक दिलचस्प कहानी या कथा जुड़ी हुई है, जिसने मंदिर की यात्रा पर आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों काफी प्रभावित किया है। जी हाँ, dakshineswar kali की कथा लगभग 200 साल पुरानी मानी जाती है, जो dakshineswar kali mandir के निर्माण से जुड़ी हुई है। यह उस समय की बात है जब रानी रासमणि दिव्य मां की पूजा करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए बनारस के पवित्र शहर के लिए रवाना होने के लिए तैयार थी। उस समय के दौरान नाव से जाना एकमात्र संभव विकल्प था, क्योंकि कलकत्ता और बनारस के बीच कोई रेल लाइन नहीं थी। लेकिन एक रात पहले ऐसा हुआ कि दिव्य मां काली रानी रासमणि के सपनों में प्रकट हुई और उन्हें गंगा नदी के तट पर एक सुंदर मंदिर बनाने और उसमें अपनी मूर्ति स्थापित करने का निर्देश दिया। उसने ये भी कहा कि वह वहां की छवि में खुद को प्रकट करेगी और अपनी भक्ति को स्वीकार करेगी। जिसके बाद रानी रासमणि dakshineswar kali mandir के निर्माण की प्रक्रिया को प्रारंभ किया, जो 1855 में जाकर पूरा हुआ था। dakshineswar kali mandir की वास्तुकला। लगभग 25 एकड़ के विशाल क्षेत्र में स्थित dakshineswar kali mandir के निर्माण में बंगाल वास्तुकला के नवरत्न या नौ स्पीयर्स शैली में निर्मित का प्रयोग किया गया है। इस मंदिर के गर्भगृह गर्भगृह में देवी काली की एक मूर्ति है, जिसे भवतारिणी के रूप में जाना जाता है, जो एक शिव के सीने पर खड़ी है, जबकि दो मूर्तियों को चांदी से निर्मित एक हजार पंखुड़ियों वाले कमल के सिंहासन पर विराजित किया गया है। मुख्य मंदिर के बारह समान शिव मंदिरों की कतार है, जो पूर्व में अंकित अनातला बंगाल वास्तुकला में निर्मित हैं। वे हुगली नदी के घाट के दोनों ओर बने हैं, जबकि मंदिर परिसर के उत्तर पूर्व में एक विष्णु मंदिर मंदिर है।
dakshineswar kali mandir के दर्शन का समय। यदि आप अपने परिवार या दोस्तों के साथ dakshineswar kali mandir के दर्शन के लिए जाने की योजना बना रहे हैं और अपनी यात्रा पर जाने से पहले dakshineswar kali mandir के खुलने के समय के बारे में जानना चाहते हैं तो हम आपको बता दें dakshineswar kali mandir श्रद्धालुओं के लिए सुबह छह दशमलव शून्य शून्य बजे से बारह दशमलव तीन शून्य तक और शाम तीन दशमलव शून्य शून्य बजे से शाम आठ दशमलव तीन शून्य बजे तक खुलता है। आप इस दौरान कभी dakshineswar kali mandir के दर्शन के लिए जा सकते हैं। dakshineswar kali mandir का प्रवेश शुल्क। dakshineswar kali mandir की यात्रा पर जाने वाले भक्तों और पर्यटकों को बता दें, मंदिर में प्रवेश और माता के दर्शन के लिए यहाँ कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता है। आप जब भी यहाँ आएंगे तो बिना किसी शुल्क का भुगतान किया बिना माता भद्रारिणी के दर्शन कर सकेंगे। dakshineswar kali mandir परिसर के अन्य मंदिर और आकर्षण। बात दें कोलकाता के प्रसिद्ध dakshineswar kali mandir परिसर में dakshineswar kali mandir के साथ साथ अन्य देवी देवताओं को समर्पित मंदिर और अन्य आकर्षण भी स्थापित है जिन्हें आप यहाँ देख सकेंगे। नट मंदिर। नट मंदिर dakshineswar kali mandir का प्रमुख मंदिर है जो धार्मिक प्रवचनों और आध्यात्मिक गीतों के उपदेशों को भक्तों तक पहुंचना के लिए स्थान के रूप में कार्य करता था। यह मंदिर सोलह खंभे वाली संरचना है जिसके ठीक ऊपर भगवान शिव की एक मूर्ति स्थापित है। गाजी ताल। गाजी ताल dakshineswar kali mandir परिसर में स्थित तालाब के उत्तर पूर्व में स्थित है। कहा जाता है ये वही स्थान है जहां श्री रामकृष्ण ने इस्लाम की खोज की थी। इस जगह के करीब एक पीपल का पेड़ है। जब dakshineswar kali mandir बनाया गया तो रानी रश्मोनी ने गाजी ताल को विचलित नहीं किया, बल्कि एक ऐसी जगह के रूप में चिन्हित किया जहां हिंदू और मुस्लिम दोनों ही नमाज अदा करने आए थे। आज गाजी ताल का रखरखाव देबोटार एस्टेट द्वारा किया जाता है। कोठी बारी। मूल रूप से लॉर्ड हेस्टिंग्स द्वारा निर्मित कोठी बारी इस मंदिर परिसर का एक प्रमुख आकर्षण है जो गाजी ताल के बहुत करीब गंगा के उत्तर में स्थित है। कहा जाता है जब भी रानी रश्मिनी मंदिर जाती थी तो कुटी बारी उनका दूसरा घर बन जाता था, जहां वे अपनी बेटी और दामाद के साथ रहती थी। वर्तमान में यह बारी एक पुलिस शिविर के रूप में कार्य करती है जो पर्यटकों की सुरक्षा का ध्यान रखती है। विष्णु मंदिर। यह मंदिर परिसर के उत्तर पूर्व में स्थित है जिसे विष्णु मंदिर या राधा कांटा मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर में एक चांदी के सिंहासन पर भगवान कृष्ण और राधा जी की मूर्ति विराजमान है। शिव मंदिरों का समूह। dakshineswar kali mandir के देवालय परिसर में एक समान बारह शिव मंदिर भी स्थापित है। इन मंदिरों की श्रृंखला को छादनी नदी तट से विभाजित किया गया है, जिनमें छह शिव मंदिरों को बाईं ओर और दूसरे छह को दाईं ओर रखा गया है। यहाँ प्रतिदिन प्रार्थनाएं की जाती हैं और कहा जाता है कि श्री रामकृष्ण ने आत्मज्ञान तक पहुँचने के लिए यहाँ ध्यान किया था। बकुलताल घाट। नहाबत खान से कुछ दूरी पर स्थित बकुलताल घाट एक प्रसिद्ध घाट है जहाँ प्राचीन में श्री शारदा मां स्नान करती थी।
साथ ही यह वही जगह है जहां रामकृष्ण की गुरु भैरवी ब्रह्मानी योगेश्वरी देवी ने उन्हें तंत्र साधना की शिष्या बनाया था। पंचवटी। बकुलताल के उत्तर में स्थित पंचवटी इस मंदिर परिसर का एक और प्रमुख आकर्षण है। पंचवटी के दक्षिण में श्री रामकृष्ण के मार्गदर्शन में बरगद, पीपल, नीम, आंवला और वुडपल के पांच पेड़ लगाए गए थे। कहा जाता है इन पेड़ों को लगाने के वृंदावन के राधाकुंड और श्यामकुंड से मिट्टी लाई गई थी।